बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा MISSION mathematics के तहत कक्षा दसवीं का अभ्यास प्रश्न दो लेकर के उपस्थित हूँ। यह सत्र 2023-24 के लिए है। इसमें आपको कुछ 40 अंक के प्रश्न दिए गए हैं, यानी इसमें भी पेपर डिजाइन को ही ध्यान में रखते हुए पाँच हिस्सों में इसको भी बांटा गया, A B C D E में। खंड अ जिसमें आठ objective types multiple choice question है। खंड ब में तीन प्रश्न हैं जो दो अंक वाले हैं। खंड स में चार प्रश्न हैं जिसमें तीन अंक वाले हैं और खंड द में दो प्रश्न हैं जो पाँच अंक वाले हैं और खंड ई में एक केस आधारित प्रश्न है, इसके चार अंक हैं। अब आइए सवाल को देखते हैं किस तरह के सवाल हैं। कह रहा है इसमें दी गई आकृति में x और y का मान ज्ञात कीजिए। ये अब देखिए यहाँ ये दोनों इसके फैक्टर दिए हुए हैं, तो सेवन थ्री जा क्या होगा ट्वेंटी वन, तो x के बदले ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा एट्टी फोर, तो y के स्थान पर एट्टी फोर हो गया और x के स्थान पर ट्वेंटी वन हो गया, तो ऑप्शन बी सही है। अब यहाँ पे दिया हुआ है m के किस मान के लिए समीकरण निकाय यानी समीकरण ये और ये का कोई हल नहीं है। तो आपको ये पता है जो कोई हल नहीं होने के लिए A one by A two और बराबर होना चाहिए B one by B two. तो यहाँ पे देखते हैं ये दिया हुआ ए वन छः छः बटे दो और बराबर होना चाहिए माइनस तीन अपॉन में माइनस एम के। तो ये देखिए ये हो जाएगा यहाँ पे कट करके तो तीन आ जाएगी, यह माइनस से माइनस कट जाएगा, तो m बराबर में m बराबर में थ्री, m बराबर में थ्री हो जाएगा, तो m बराबर में हो जाएगा थ्री बाई थ्री यानी वन, तो m का वैल्यू आ गया वन, तो ऑप्शन आपका बी सही है। अगला सवाल दिया है किन्हीं आंकड़ों का माध्य और बहुलक दिया हुआ है बारह और नौ, तो माध्यक ज्ञात करना है। तो आप जानते हैं जो कि इंपेरिकल सूत्र यानी अंतर्जन्य सूत्र होता है, बहुलक बराबर में, बहुलक बराबर में तीन गुने माध्य, माध्यक घटे दो गुने बहुलक सॉरी माध्य। इसमें अब देखिए आपको बहुलक दिया हुआ है जो बाद में यूज किया गया है, तो ये नौ है बराबर में तीन और गुने माध्यक निकालना है आपको, और माइनस टू इंटू माध्य की वैल्यू आपको बारह दिया हुआ है, तो यह हो गया बारह, तो बारह दूनी चौबीस और इधर चौबीस में नौ जोड़ेंगे ये इधर आ जाएगा, तो चौबीस प्लस नौ इजकल टू हो जाएगा तीन गुने माध्यक, तो चौबीस में नौ जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस बराबर में तीन गुने माध्यक, तो माध्यक बराबर क्या हो जाएगा, ये तीन से डिवाइड हो जाएगा बराबर में माध्यक, जो कट करके हो जाएगा ग्यारह, तो यहाँ पे हो गया ग्यारह इसका वैल्यू। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है समांतर श्रेणी का पहला पद आपको दिया हुआ है, दूसरा पद दिया हुआ है, तीसरा पद दिया हुआ है, तो कह रहा है ग्यारहवां पद ज्ञात कीजिए। तो पहले देखिए ए वन बराबर में आपको बारह दिया हुआ है, ए टू बराबर में आठ दिया हुआ है, तो डी बराबर में क्या होता है, डी बराबर में होता है A two minus A one, D बराबर में होता है A two minus A one, तो ए टू की वैल्यू आपको आठ दिया हुआ है माइनस बारह, तो इसको घटाएंगे तो माइनस चार हो गया, तो ये हो गया ए डी की वैल्यू। तो ग्यारहवां पद यानी ए ग्यारह बराबर में हो जाएगा ए प्लस ग्यारह से एक कम तो दस डी, तो यहाँ पे ए यानी ए वन होता है ये, तो ये हो गया बारह प्लस दस के बाद दस और डी की वैल्यू आपको है माइनस चार, तो यहाँ पे माइनस चार से मल्टीप्लाई करें तो बारह माइनस चालीस जिसको घटाएंगे तो माइनस ट्वेंटी एट होगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो गया माइनस ट्वेंटी एट जो कि ऑप्शन डी दिया हुआ है। अगला कह रहा है यदि पी ई बराबर में आपको जीरो पॉइंट थ्री वन दिया हुआ है तो घटना ई की के घटित न होने की प्रायिकता होगी। तो कुल प्रायिकता तो एक होती है कि किसी घटना की न घटने की प्रायिकता जो होगी वन माइनस उस घटना की प्रायिकता को घटा दे, तो क्या हो जाएगा one minus zero point three one. तो यहाँ पे देखिए कुछ बच्चे घटाने में गलतियाँ कर देते हैं, आप ऐसे कर लें वन और कुछ नहीं है तो पॉइंट के बाद जीरो जीरो डाल दें और फिर पॉइंट थ्री वन, पॉइंट के स्थान पे पॉइंट ही मतलब सामने पॉइंट ही होना चाहिए, दशमलव ही होना चाहिए। इसको घटाएंगे तो नाइन और देखिए ये तो हो जाएगा ज़ीरो और ये आगे फॉरवर्ड हो जाएगा और यह भी आगे फॉरवर्ड कर देगा, पीछे बचेगा नौ, तो दस में से एक गया नौ, नौ में से तीन गया तो आपको बचेगा छः और दशमलव, तो ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन है। अब यहाँ पे कह रहा है आपसे अगला सवाल, निम्न बंटन के लिए माध्यक वर्ग की निम्न सीमा और बहुलक वर्ग की उच्च सीमा। तो पहले देखिए बहुलक वर्ग तो आपको आसानी से मिल जाएगा, जो सबसे अधिक बारंबारता जो आपको दिख रही है ये बीस है, तो बहुलक वर्ग तो ये हो गया आपका बहुलक वर्ग, बहुलक वर्ग, तो उसकी ऊपरी सीमा तो बीस हो जाएगी। अब माध्यक वर्ग के लिए आपको चाहिए इसको जोड़ना है पहले, तो ये हो जाएगा यहाँ पे मतलब क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी संचयी बारंबारता यहाँ पे दस, दस में पंद्रह जोड़ेंगे पच्चीस, पच्चीस में बारह जोड़ेंगे तो हो जाएगा सैंतीस, सैंतीस में बीस जोड़ेंगे तो सैंतालीस, सैंतालीस में नौ जोड़ेंगे तो छप्पन। तो एन बाई टू देखिए कहाँ पे आता है, ये एन हो गया, एन बराबर में फिफ्टी सिक्स, तो एन बाई टू बराबर में हो जाएगा ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट में पोजीशन देखिए कहाँ पे आएगा, तो यहाँ ट्वेंटी एट में पोजीशन बारंबारता इसमें आएगा, तो ये हो जाएगा माध्यक वर्ग। अब आपसे कह रहा माध्यक वर्ग की निम्न सीमा, तो माध्यक वर्ग की निम्न सीमा तो दस हो गया, और बहुलक वर्ग की ऊपरी सीमा, बहुलक वर्ग की ऊपरी सीमा इसको जोड़ेंगे तो बीस हो गया, तो इस दोनों को जोड़ करके ये तीस आता है, तो जो कि ऑप्शन में आपको सी में दिया हुआ है। अगला सवाल है यहाँ पे root three cos square A plus root three sine square A, तो इसमें रूट थ्री कॉमन ले लें और हो जाएगा फिर cos square A plus sine square A, जिसका वैल्यू एक होता है, तो ये हो जाएगा रूट थ्री इंटू वन यानी रूट थ्री, तो जो कि ऑप्शन सी में दिया हुआ है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ये अभिकथन और कारण पे आधारित है। तो समांतर श्रेणी 212, 205 और एक सौ अट्ठानवे, एक सौ निन्यानवे के लिए सार्व अंतर ऋणात्मक होगा। तो देखिए ए वन बराबर में तो 212 दिया हुआ है और ए टू बराबर में 205 दिया हुआ है, तो डी जो होता है A two minus A one होगा। तो ये 205 में से 212 घटाएंगे तो ये होगा माइनस सात, तो ये तो सही है। समांतर श्रेणी के पहले दो पदों का अंतर ही समांतर श्रेणी का सार्व अंतर होता है।
तो समांतर श्रेणी के पहले दो पदों का अंतर ही समांतर श्रेणी का सार्व अंतर होता है। तो ये जरूरी नहीं, पहले दो पदों का जो अंतर है वो हर जगह वही लागू होगा। ये इसमें ये नहीं कह रहा है जो कि अंतर इसमें से इसको घटाए तो भी अंतर आएगा और इसमें से इसको घटाए तो भी अंतर आएगा, यानी इसका अंतर हम इसका अंतर हम सात भी लिख सकते हैं और माइनस सात भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये नहीं कह रहा है जो कि अगले क्रम से पिछला क्रम घटाना है, और तो ये सही तो देखिए यहाँ पे ए, ए तो सही है लेकिन बी सही नहीं है, आर सही नहीं है, तो इसके लिए आपको आंसर सी होना चाहिए। नेक्स्ट कह रहा है एक्स, नौवां सवाल आपसे कह रहा है एक्स अक्ष पर एक बिंदु ज्ञात कीजिए जो ये और ये से समदूरस्थ है। तो पहले मानते हैं जो कि माना कि वह बिंदु P जिसका निर्देशांक, देखिए एक्स अक्ष पर बिंदु है तो एक्स अक्ष पर y zero होता है, तो ए वाई है जो जो ए की वैल्यू रख देते हैं टू और माइनस वन तथा बी की वैल्यू तीन और जीरो से समदूरस्थ है। यानी इस तरह से यहाँ पे P है और यहाँ पे A है और ये B है, दोनों समान दूरी पे है। तो इसके लिए फॉर्मूला हो जाएगा, मतलब प्रश्न से इसका निर्देशांक हमने A और जीरो माना है और ये है टू और माइनस वन और यहाँ पे है तीन और जीरो। तो प्रश्न से समदूरस्थ के लिए P, देखिए पी ए बराबर में पी बी होना, पी ए बराबर में पी बी होगा। तो देखिए पी ए के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है x, x one minus x two का स्क्वायर यानी ए माइनस टू का square plus zero minus minus one का स्क्वायर, ये बराबर होना चाहिए पी बी का स्क्वायर यानी ए माइनस तीन का स्क्वायर और प्लस जीरो माइनस जीरो का स्क्वायर। तो दोनों ओर वर्ग कर देंगे तो यह रूट से रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा ए माइनस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर बराबर में ए माइनस तीन का स्क्वायर। अब सॉल्व करते हैं, तो जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा A square minus four A plus four plus ये वन का स्क्वायर वन और बराबर में होना चाहिए A square minus six A plus nine. अब एक ही तरफ ले आते हैं, A square minus four A plus यह हो जाएगा five minus A square minus six A plus, ये माइनस वाला इधर प्लस हो जाएगा और माइनस नाइन है ये प्लस हो जाएगा माइनस, ये वाला प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा बराबर में जीरो। अब देखिए ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ फोर ए माइनस का है, यहाँ सिक्स ए प्लस का है तो ये टू ए बचा, यहाँ फाइव प्लस में है और यहाँ पे माइनस में है नाइन, तो ये हो जाएगा minus four is equal to zero, यानी A is equal two A is equal to हो जाएगा फोर, तो ए is equal to हो जाएगा टू, तो ए की वैल्यू आ गया। तो इस तरह से अभिष्ट बिंदु हो जाएगा एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर वह बिंदु क्या है, एक्स और ए मान, एक्स और जीरो माना था तो मतलब ए और जीरो माना था, ए की वैल्यू आ गया आपको यहाँ पे टू आ गया है, तो टू और जीरो है, ये हो गया आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए यही सवाल आपको फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बना, चाहे तो इस पे आप बना भी वैसे भी बना सकते हैं। और दूसरा कह रहा है ये एक वृत्त है, वृत्त के ये वृत्त दिया हुआ है, वृत्त में कह रहा है जो कि एक व्यास है, ये व्यास है जिसका ओ केंद्र, ओ केंद्र है, इसका निर्देशांक निकालना है। यहाँ पे ए की, ए का निर्देशांक ये ए है और ये बी है। ए का निर्देशांक दिया हुआ है माइनस चार और माइनस वन है और बी का है चार और दो, तो ये मध्य बिंदु होता है। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या हो जाएगा, एक्स वन मतलब X one plus X two by two होता है और वाई की value Y one plus Y two by two होता है। तो इसका यूज करते हुए चार और माइनस चार, तो क्या हो जाएगा, चार माइनस चार बटे में दो, यानी जीरो बटे में दो, तो यानी एक तो हो जाएगा जीरो एक्स की वैल्यू, और वाई की वैल्यू हो जाएगा माइनस वन, माइनस वन और प्लस टू बाई टू, तो यानी ये हो जाएगा वन बाई टू, जीरो और वन बाई टू, इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि दिया हुआ है। तो वृत्त की परिधि दिया हुआ है बाईस सेंटीमीटर। फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई आर बराबर में ट्वेंटी टू। तो आर बराबर में हो जाएगा बाईस बटे टू और इंटू पाई। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख दीजिए तो बाईस बटे दो गुने बाईस और सात ऊपर चला जाएगा। तो इस तरह से ये हो जाएगा बाईस से बाईस कट गया तो सेवन बाई टू। तो आर की वैल्यू आ गया सेवन बाई टू। आर बराबर हो गया सेवन बाई टू। अब कह रहा है वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल। तो वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल, यानी वृत्त के क्षेत्रफल का एक बट्टा चार भाग और पाई आर स्क्वायर. तो एक बट्टे चार गुने पाई की वैल्यू तो बाईस बट्टे सात यूज़ करें और आर की वैल्यू है सात बट्टे दो गुने सात बट्टे दो। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा, सात से सात कट जाएगा, दो से ये हो जाएगा ग्यारह, तो आंसर हो जाएगा हमारा ग्यारह सत्ते सतहत्तर बटे चार दूनी आठ। ये देखिए सेंटीमीटर दिया हुआ है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे और तो नौ अट्ठे बहत्तर और बहत्तर में पाँच जोड़े सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है एक थैले में आठ सफ़ेद, पाँच काली और सात लाल गेंद है। यदि गेंद यादृच्छाया छाटी गई तो प्रायिकता ज्ञात कीजिए। लाल नहीं है तो लाल गेंद की प्रायिकता क्या है? सात है। कुल कितने हैं? कुल गेंद कितने हैं? देखिए कुल गेंद कितने हैं, सात, पाँच और आठ। तो ये हो जाएगा आठ प्लस पाँच प्लस सात, आठ पाँच तेरह, सात बीस। तो लाल नहीं, लाल नहीं होने की प्रायिकता, तो लाल नहीं गेंद कितने हैं, तो लाल गेंद घटा देंगे तो ये हो जाएगा कुल तो बीस है, बीस में से लाल गेंद कितने हैं, लाल गेंद है आपके पास सात और बटे में टोटल बीस, तो जो हो जाएगा तेरह बटे बीस। ये हो गया आ, पहले का आंसर। दूसरा सफ़ेद है, तो सफ़ेद कुल कितने हैं, आठ है और टोटल कितने हैं? बीस। तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करें, चार के पहाड़े में चार है, चार दुनिया आठ और चार पंचे बीस यानी दो बटे पाँच, इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, अगला सवाल कह रहा है इसमें से निम्न, यदि निम्न बंटन माध्य, बंटन का माध्य चौवन दिया हुआ तो पी का मान ज्ञात कीजिए। तो माध्य निकालना है तो माध्य के लिए आपको एक पहले टेबल बनाना होगा। टेबल यहाँ पे लिखे वर्ग अंतराल सी आई, यहाँ पे एफ, फिर एक्स, फिर एफ एक्स। सी आई यानी क्लास इंटरवल जीरो से बीस है, जिसकी बारंबारता सात दिया हुआ है। ये बीस से चालीस है, जिसकी बारंबारता पी दिया हुआ है। चालीस से साठ है, इसकी बारंबारता दस, और साठ से अस्सी है, उसकी बारंबारता है नौ, और अस्सी से सौ है, उसकी बारंबारता है तेरह। अब यहाँ पे हम इसको एफ निकालते हैं, एफ दिया हुआ एक्स निकालते हैं, तो इस दोनों को जोड़ ले, उसको दो से भाग दे दे, तो ये हो जाएगा दस, बीस का आधा दस। अब देखिए अंतर कितने का है, बीस का, तो जोड़ते चले तीस, पचास, सत्तर और नब्बे। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा सत्तर, ये तीस पी, और पचास को दस से करेंगे तो सौ, सॉरी पाँच सौ, और नौ सत्ते तिरसठ, छः सौ तीस, तेरह नमा एक सौ सत्रह। अब इसको जोड़े, एफ एक्स को जोड़ेंगे, एफ एक्स बराबर में, अब ये वाले को अलग जोड़े, जीरो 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 सात तीन दस सात सत्रह, कैरी एक, पाँच एक छः, छः बारह और ग्यारह तेईस, और प्लस में तीस पी, और इसको जोड़े, इसमें भी पी छोड़ दे तो सात दस सात सत्रह, और सत्रह में नौ जोड़ेंगे तो छब्बीस, छब्बीस और तीन उनतालीस प्लस पी, ये इसका ये हो गया। अब माध्य बराबर क्या होता है, माध्य बराबर होता है सिग्मा एफ एक्स अपॉन में अपॉन में सिग्मा एफ। तो माध्य की वैल्यू आपको दिया हुआ है चौवन, तो यहाँ पे लिखे चौवन बराबर में सिग्मा एफ सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू ये है दो तीन सात जीरो प्लस तीस एफ अपॉन में सिग्मा एफ है थर्टी नाइन प्लस पी। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करें, यहाँ पे यह हो जाएगा fifty four into thirty nine plus P is equal to two three seven zero plus thirty P. अब इसको फिफ्टी फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो यह हो जाता है टू वन जीरो सिक्स और plus fifty four P is equal to हो जाएगा two two three seven zero plus thirty P. अब एक्स ये इधर ले जाएं या पी वाले को इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा चौवन पी माइनस तीस पी और ये हो जाएगा टू थ्री सेवन जीरो, इसका साइड चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा टू वन जीरो सिक्स। अब सब्सट्रैक्ट करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा चौबीस पी, ट्वेंटी फोर पी और ये हो जाएगा टू सिक्स फोर। अब पी की वैल्यू देखिए, पी बराबर में हो जाएगा टू सिक्स फोर अपॉन में ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा एलेवन। तो पी की वैल्यू हो जाएगा पी बराबर में इस तरह से पी की वैल्यू हो जाएगा एलेवन आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे बारंबारता बंटन का माध्यक और बहुलक ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपको बहुलक के लिए तो कुछ ज़रूरी नहीं है बनाना, बहुलक आप सीधे या इसी टेबल से बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो जिसकी बारंबारता सबसे अधिक है वो बहुलक वर्ग कहला जाएगा। तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा बहुलक वर्ग, इसको लिखेंगे बहुलक वर्ग, और ये हो जाएगा एफ वन, ये एफ जीरो और ये एफ टू और ये एल, फिर जो डिफरेंस है वो एच। तो इस तरह से बहुलक क्या हो जाएगा, इसका बहुलक बराबर में होता है L plus F one minus F zero upon में two F one minus F zero minus F two और इंटू एच। तो यहाँ पे देखिए एल तो तीस है प्लस एफ वन है पंद्रह में से दस गया और टू एफ वन यानी पंद्रह दूनी तीस में से दस और ये सात गया, और एच की वैल्यू दिया हुआ है जो अंतर है वो दस की है। तो इस तरह से यह हो जाएगा तीस प्लस ये पाँच गुने दस बटे में ये सत्रह, तीस में से सत्रह गया तो ये बचा तेरह, तो तीस प्लस पचास बटे तेरह, तो तेरह को जब हम डिवाइड करेंगे पचास से, पचास में डिवाइड करेंगे तेरह से, तो तेरह तिया उनतालीस, तीस प्लस तेरह तिया उनतालीस, फिर ग्यारह बचा, तो तेरह, तेरह सत्ते ग्यारह, तेरह अट्ठे एक सौ चार होता है, और फिर छः पर जीरो बचा, तेरह चौके बावन, तो ये हो गया अप्रोक्स। तो इस तरह से जोड़ेंगे तो thirty three point eight four approx लगभग लगभग। तो ये तो माध्यक हो गया, बहुलक हो गया। माध्यक के लिए आपको टेबल बनाना होगा अलग से, जैसे जीरो दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास दिया हुआ है। अब इसकी बारंबारता है, सबकी बारंबारता ये, ये सी आई कहलाता है। फिर एफ जो दिया हुआ है तीन, आठ, दस, पंद्रह और सात। अब आपको यहाँ पे सी एफ यानी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी जोड़ लिखना होगा, तो तीन और आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में दस जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस में पंद्रह जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस में सात जोड़ेंगे तो तैंतालीस। तो एन बराबर में हो गया, एन बराबर में हो गया फोर्टी थ्री। तो एन बाई टू क्या हो जाएगा, एन बाई टू हो जाएगा ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव। तो ये देखिए ट्वेंटी वन तक यहाँ है, अगला ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव ये इसमें आएगा, तो ये हो जाएगा एल, ये हो जाएगा एफ और ये हो जाएगा सी एफ। तो उससे आपको बहुलक निकालना होगा, बहुल सॉरी माध्यक, माध्यक, माध्यक बराबर में होता है L plus N by two minus C F upon में एफ इंटू एच। तो एल तो वैल्यू दिया हुआ है तीस प्लस तीस निकला है और ये हो जाएगा इक्कीस पॉइंट पाँच, ये N by two minus C F क्या है, सी एफ है इक्कीस अपॉन में एफ की वैल्यू पंद्रह और दस। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तीस, इसमें जो अंतर है जीरो पॉइंट फाइव का अपॉन में फिफ्टीन इंटू टेन। तो ये हटाएंगे तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीस प्लस वन बाई थ्री, जो सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तीस और ये हो जाएगा पॉइंट थ्री थ्री, तो ये हो गया इसका माध्यक। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे कह रहा दिया हुआ है रूट दो अपरिमेय संख्या है, फिर सिद्ध कीजिए कि ये एक अपरिमेय संख्या। हमारे कुछ बच्चे सिर्फ इसी को सिद्ध कर लेते हैं, ये सवाल दिया होता है और सोचते हैं जो कि हमने सॉल्व कर लिया, जबकि सही नहीं है। आपको ये कह रहा है जो कि है, इसे सिद्ध करना है। तो हम जैसे करते हैं, अब मान लेते हैं कि माना कि माना कि five plus three root two ये एक अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। फिर अगला माना कि पाँच प्लस तीन रूट दो बराबर में ए बाई बी, जहाँ ए तथा बी परस्पर सहभाज्य पूर्णांक है। अब देखिए यहाँ पे इसमें अपरिमेय है, ये तो परिमेय है, तो इसका साइड चेंज कीजिए तो ये हो जाएगा पाँच प्लस, अभी एक बार लिख लेते हैं, three root two is equal to A by B. अब इसका साइड चेंज करें तो ये हो जाएगा थ्री रूट टू बराबर में A by B minus five. यहाँ पे देखिए तीन से डिवाइड है। अब आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, इसको सॉल्व मत कीजिए, क्योंकि कुछ ज़्यादातर बच्चों का भिन्न का जोड़ घटा नहीं आता है। तो रूट टू यहाँ पे लिख दे और A by B minus five और नीचे में ये पूरे के बदले बटे में तीन लिख दे, क्योंकि यहाँ पे गुना है तो यहाँ पे भाग हो जाएगा। तो इस तरह से ये देखिए ये क्या है, अपरिमेय ये दिया हुआ है और ये परिमेय। ऐसा नहीं होता है, अपरिमेय और परिमेय बराबर नहीं होता है, यह विरोधाभास है। अतः हमारा मानना गलत है। अतः five plus three root two एक अपरिमेय संख्या है।
सॉल्व हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है इसका मान ज्ञात कीजिए। तो एक बार लिख लेते हैं, two cos square sixty degree plus four cos square cos square thirty degree minus tan square forty five degree upon में sine square sixty degree plus cos square cos square sixty degree. अब वैल्यू पुट करके निकाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए टू दिया हुआ है और कॉस स्क्वायर सिक्सटी की वैल्यू जो होता है, कॉस की वैल्यू हो, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होता है वन बाई टू। तो वन बाई टू का स्क्वायर तो क्या हो जाएगा, वन बाई टू है उसका square plus four into cos square तीस डिग्री। तो कॉस स्क्वायर तीस डिग्री की, कॉस तीस की वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू का square minus tan square forty five की वैल्यू होता है वन, वन का स्क्वायर। और यहाँ पे तो फॉर्मूले से ही वन हो जाएगा, या फिर लिखना चाहे साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर और इसका होता है वन बाई टू का स्क्वायर। अब आइए यह हो जाएगा two into one by four plus four into three by four minus one upon में ये तो हो जाएगा तीन बटे चार प्लस एक बटे चार। और सॉल्व करें तो ये तो हो जाएगा वन बाई टू और ये कट जाएगा plus three minus one upon में फोर, मतलब three plus one by four. तो यहाँ पे और सॉल्व करते हैं तो one by two plus two इसमें से ये गया तो टू अपॉन में one, four by four one हो जाएगा। तो सॉल्व करने के बाद ये आएगा टू, यानी फाइव बाई टू लिखें या ये लिखें, ये दोनों सही है। तो इसका आंसर आ गया टू एंड हाफ। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कह रहा है बिंदु ये और ये को किस मिलाने वाले रेखाखंड वाई अक्ष द्वारा किस अनुपात में विभाजित किया जाता है। तो वाई अक्ष द्वारा के अनुपात एक में विभाजित किया जाता है। मान लेते हैं माना कि जो नंबर दिया है p की वैल्यू माइनस थ्री और टू है, माइनस थ्री टू, और दूसरा है क्योंकि फाइव और सेवन। वाई अक्ष द्वारा के अनुपात एक में विभाजित हो रहा है। अब के अनुपात एक में, और देखिए वाई अक्ष पर क्या होता है, वाई अक्ष पर x की वैल्यू जीरो होती है, तो ये x की वैल्यू करते हैं, यानी x का वैल्यू बराबर करते हैं, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे इससे ज़्यादा समझ में आएगा, p मान लेते हैं माइनस टू माइनस थ्री और टू है, और ये है फाइव और सेवन। यहाँ पे वाई अक्ष द्वारा एक बिंदु है जिसकी वैल्यू मतलब x की वैल्यू तो जीरो और y है, वो के अनुपात एक में विभाजित करती है, तो इससे क्या हो जाएगा, जीरो बराबर में के, यानी फॉर्मूला क्या है, x बराबर में होता है m one x two plus m two x one upon में m one plus m two. तो यहाँ पे यूज करें तो k into five plus one into minus three, one into minus three upon में के प्लस वन, तो ये तो जीरो हो जाएगा, के प्लस वन को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ हो जाएगा फाइव के माइनस थ्री, तो ये तो zero equal to five k minus three, तो ये माइनस थ्री इधर आ जाएगा तो three equal to five k, तो के की वैल्यू क्या हो जाएगी, के बराबर में तीन बटे पाँच। तो अभीष्ट अनुपात हमने माना था के अनुपात पाँच, अभीष्ट अनुपात क्या था, के अनुपात एक, तो यानी तीन बटे पाँच अनुपात एक, तो यानी तीन अनुपात पाँच है, ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल कह रहा है यहाँ पे कह रहा है सौ मीटर ऊँचे एक मीनार के शिखर, तो एक तो मीनार है, सौ मीटर मीनार है, उसके शिखर से एक खंभे के शीर्ष और तल का अवनमन कोण साठ डिग्री है। और यहाँ पे कह रहा है अवनमन कोण यानी नीचे की ओर है, इससे कम हाइट की होगी। तो एक हम ये बना लेते हैं और दोनों के बीच में अवनमन कोण कह रहा है एक बार नीचे इससे मिलाया और फिर इससे मिलाया, ये हो गया अवनमन कोण। आपको कह रहा है जो कि अवनमन कोण इसके साथ ऐसे करके बनता है, यहाँ पे दिया हुआ है इसके साथ शीर्ष के साथ तो 45 डिग्री का है और इसके साथ 60 डिग्री का है। तो यहाँ पे हम इसके पैरेलल एक और लाइन खींच लेते हैं, तो ये भी हो जाएगा 45। ये है यहाँ से यहाँ तक 100 दिया हुआ है। अब कह रहा है खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए एक्स। तो चलिए ये मान लेते, इसको मान लेते हैं ए बी सी डी और यहाँ पे है पी बिंदु। तो इस तरह से हो जाएगा ट्रायंगल ए बी सी में, ए बी सी में ये साठ है तो ये भी साठ हो जाएगा। तो इसका और इसका रिलेशन ज्ञात करें तो tan sixty degree is equal to हो जाएगा इसके लिए परपेंडिकुलर, तो ये हो जाएगा, यह साठ है तो परपेंडिकुलर यानी ए बी अपॉन में बी सी है। टेन सिक्सटी की वैल्यू होता है रूट थ्री और बी सी की वैल्यू, ए बी की वैल्यू दिया हुआ है आपको सौ और बी सी की वैल्यू नहीं पता है। तो इस तरह से बी सी बराबर में हो जाएगा सौ अपॉन में रूट थ्री, ये हो गया। अब जितना बड़ा ये है उतना ही बड़ा ये है और ये x है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, आइए उसी से करते हैं पहले। ट्रायंगल ए पी डी में, ए पी डी में tan forty five degree is equal to हो जाएगा ए पी अपॉन में पी पी डी और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होता है, ए पी की वैल्यू तो नहीं पता है और पी डी की वैल्यू तो आपको बी सी के बराबर में है तो लिख सकते हैं बी सी, तो ये हो जाएगा बी सी की वैल्यू बराबर में P A P. B C की वैल्यू दिया हुआ है हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री बराबर में ए पी। अब चलिए पी डी बराबर में पी बी पी बी बराबर में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A B minus A P. तो ए बी की वैल्यू आपको दिया हुआ है सौ माइनस हंड्रेड रूट थ्री। इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा hundred root three minus hundred upon में रूट थ्री, यानी hundred root three minus one upon में रूट थ्री। तो रैशनलाइज कर लेते हैं, सौ गुने रूट थ्री माइनस वन और अपॉन में root three into root three upon में हर का परिमेयीकरण करते हैं तो यह हो जाएगा ये सौ और इसको ज़्यादा नहीं बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे हर का परिमेयीकरण न करते हुए ये हंड्रेड है तो हंड्रेड और माइनस रूट थ्री की वैल्यू दिया हुआ है, रूट थ्री की वैल्यू दिया हुआ है आपको, रूट थ्री की वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है वन पॉइंट सेवन, तो वन पॉइंट सेवन माइनस वन कर लेते हैं तो यह हो जाएगा अपॉन में रूट थ्री है, तो ये हो जाएगा हंड्रेड और ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन अपॉन में रूट थ्री, यानी यह हो जाएगा सात सेवेंटी अपॉन में रूट थ्री। अब यहाँ पे रैशनलाइज कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, सत्तर रूट थ्री अपॉन में तीन और रूट थ्री की वैल्यू अब यहाँ पे फिर लगा दे सत्तर गुने वन पॉइंट सेवन अपॉन में तीन और ये डेसिमल हटाते तो ये हो जाएगा दस, ये हो गया सत्रह सत्ते एक सौ चौदह, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस बटे में तीन, ये हो गया ये मीटर, ये हो गया तो इसकी लंबाई पीबी की लंबाई, तो पीबी बराबर में डीसी, पी बी बराबर में हो जाएगा सी डी, जो कि ये इसकी लंबाई दिया हुआ है आपको खंभे की खंभे की ऊंचाई। तो अतः खंभे की ऊंचाई बराबर में एक सौ उन्नीस बटे तीन मीटर है। ये हो गया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है एक मीनार के पाद से भवन के शिखर का उन्नयन कोण और भवन के पाद से मीनार का शिखर। एक ये भवन है और ये एक आ, ये अलग ऊंचाई है मान लेते हैं, एक ये है। अब कह रहा है ये आ, ये मीनार है, ये भी एक मीनार है और सी डी एक भवन है। अब कह रहा है मीनार के पाद से इसके शिखर का उन्नयन कोण ये तीस डिग्री दिया हुआ है, यहाँ पे तीस डिग्री दिया हुआ है। और मीनार के शिखर से, मीनार के शिखर से इसके पाद का, भवन के पाद का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। यदि मीनार की ऊंचाई पचास मीटर है तो भवन की ऊंचाई ज्ञात करना है, इसकी ऊंचाई ज्ञात करना है। तो देखिए पहले चलिए जिसमें त्रिभुज ए बी डी में ये दिया हुआ है, तो tan sixty degree equal to हो जाएगा ए बी अपॉन में बी डी। तो टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री होता है और ए बी की वैल्यू हमें दिया हुआ पचास बटे में बी डी, तो यानी ये हो जाएगा बी डी बराबर में पचास बटे रूट तीन। ये हो गया बी डी की वैल्यू। अब चलते हैं ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में ट्रायंगल बी डी सी में tan thirty degree equal to C D upon में बी डी। टेन थर्टी की वैल्यू होता है वन बाय रूट थ्री और सी डी की वैल्यू आपको दिया हुआ है, सी डी की वैल्यू नहीं पता है और ये दिया हुआ है पचास बटे रूट तीन। तो इस तरह से सी डी बराबर में हो जाएगा, सी डी बराबर में ये पचास मतलब वन बाय रूट थ्री है और ये पचास बटे रूट तीन। तो इस तरह से ये हो जाएगा C D is equal to fifty by three ये मीटर। या इसको करें तो सोलह अड़तालीस, सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स ये मीटर, ये हो गया इसका ऊंचाई, इसकी ऊंचाई किसकी ऊंचाई है, भवन की ऊंचाई। तो भवन की ऊंचाई sixty point six six metre है या पचास बटे तीन मीटर है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है किसी भिन्न के हर में आ, से अंश का दुगुना घटाने पर एक प्राप्त होता है और अंश और हर का योग दस, तो भिन्न ज्ञात कीजिए। तो सीधे मान लेते हैं अभिष्ट भिन्न, ये माना कि अभिष्ट भिन्न या दिए गए भिन्न x बटे वाई है। तो यहाँ पे ऊपर वाले को अंश और नीचे वाले को हर कहते हैं। तो प्रश्न से कह रहा है हर में से किसी भिन्न के हर में से, हर क्या है y, में से अंश के दुगुना टू एक्स घटाने पर एक प्राप्त होता है। ये हो गया। दूसरा तो ये एक इक्वेशन हो गया, यानी y is equal to चाहे तो y is equal to one plus two x रख सकते हैं। एक ये हो गया सब्सटीट्यूशन मेथड सही हम। और अंश और हर का योग, आ, कह रहा है अंश और हर का योग x plus y is equal to ten दिया हुआ है, तो ये दूसरा इक्वेशन हो जाएगा। तो यहाँ से हम x का मान y का मान समीकरण एक में दो में रखने पर y का मान समीकरण दो में रखने पर क्या हो जाएगा, x plus one plus two x equal to हो जाएगा टेन। तो x plus one plus two x equal to ten, तो टू एक्स और x three x equal to nine हो जाएगा, इधर आके घट जाएगा तो x equal to हो जाएगा नाइन बाई थ्री यानी थ्री। अब x की वैल्यू आ गया तो y equal to क्या हो जाएगा one plus two into three, तो इस तरह से ये हो जाएगा सेवन। तो x और y की वैल्यू आ गया, तो दिए गए भिन्न क्या है, एक्स बटे वाई, यानी एक्स बटे वाई बराबर में एक्स की वैल्यू तो तीन आया था और वाई की वैल्यू सात आया था, ये आंसर है। नेक्स्ट कह रहा है केस स्टडी टाइप सवाल है। यहाँ पे मीना, गीता और मीना के पास दस और छः सीडी है, प्रत्येक की त्रिज्या दिया हुआ है और मोटाई भी दिया हुआ है, जैसा कि आकृति में दिया गया है। वे अपनी अपनी सीडी के को एक के ऊपर एक रख करके दो बेलन बनाती हैं। तो इसमें कह रहा है गीता द्वारा बनाए गए बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए पहले गीता का है तो दस सीडी है, सीडी की त्रिज्या दिया हुआ है तो यहाँ पे ये दस है तो आर बराबर दिया हुआ है three point one, three point five हो जाएगा आर बराबर में। मोटाई एक सेंटीमीटर है तो दस, एक गुने दस बराबर में हो जाएगा दस सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई ये। तो बेलन का क्या होता है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका बेलन का टू पाई आर एच इसका फॉर्मूला होता है बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो इन बराबर में दो गुने बाईस बटे सात और पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और आर की वैल्यू तो दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव है, तो ये इसको लिख सकते हैं सेवन बाई टू और एच की वैल्यू दस, तो ये कटेगा सात से सात गया, दो से दो गया, तो बाईस को दस से करेंगे तो दो सौ बीस और सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो गया। अब कह रहा है मीना द्वारा बनाए गए बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। मीना द्वारा बेल जो ये बनाया गया है तो इसकी त्रिज्या भी थ्री पॉइंट फाइव यानी सेवन पॉइंट टू हो, सेवन बाई टू हो जाएगा और ये छः सीडी है तो ये वन इंटू सिक्स बराबर में सिक्स सेंटीमीटर हो गया। तो इसका फॉर्मूला मीना द्वारा बनाया गया बेलन का आयतन क्या होता है, ये होगा पाई आर स्क्वायर और एच होता है। तो जिसमें फॉर्मूला आएगा बाईस बटे सात और आर की वैल्यू तो दिया हुआ है आपको seven by two into seven by two और एच की वैल्यू सिक्स, तो ये सात से सात गया, दो से ये ग्यारह, फिर दो से ये हो जाएगा तीन, तो इक्कीस को ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एक तीन दो सौ इकतीस सेंटीमीटर क्यूब इसका आयतन हो जाएगा।
अब अगला है गीता और मीना द्वारा बनाए गए बेलनों के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब देखिए आपने वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल तो निकाल लिया है एक का, दूसरे मतलब यहाँ पे देखिए मीना मतलब गीता के बेलन का वक्र पृष्ठ मतलब कर्व सरफेस एरिया अपॉन में मीना के बेलन का सी एस ए। तो क्या हो जाएगा, ये कर्व सरफेस एरिया है तो ये होता है पाई आर स्क्वायर और two pi R H, two pi R और एच, और यहाँ भी टू पाई आर, इसको बड़ा और, और ये एच मान लेते हैं, ये टू से टू गया, पाई से पाई गया, और आर की वैल्यू तो देखिए सेवन बाई टू यहाँ भी है और एच इसमें दस दिया हुआ है, और यहाँ भी आर की वैल्यू तो सेवन बाई टू ही दिया हुआ है, इंटू एच यहाँ पे छः है, तो ये से ये कट गया, तो ये हो जाएगा फाइव बाई थ्री यानी पाँच अनुपात तीन, इसका आंसर हो गया। अब यहाँ पे कह रहा है दोनों का आयतन ज्ञात कीजिए, आ, आ, दोनों का आयतन ज्ञात करना है, अनुपात ज्ञात करना है, तो आयतन के लिए फिर गीता के बेलन का आयतन अपॉन में मीना के बेलन का आयतन, तो यहाँ भी फॉर्मूला हो जाएगा पाई आर स्क्वायर और एच, और यहाँ पे मान लेते हैं बड़ा वाला पाई आर स्क्वायर और एच, तो पाई से पाई कट गया, आर की वैल्यू तो सेवन बाई टू दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव या सेवन बाई टू दोनों में एक समान, इसमें दस है और यहाँ भी seven by two into seven by two हो जाएगा और यहाँ पे छः है, तो ये कट गया, ये भी कट गया, यहाँ भी पाँच और तीन, या इसका भी पाँच अनुपात तीन हो गया। तो ये था रिवीजन के लिए वर्कशीट। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।